Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं फिजिक्स का एक छोटा सा टॉपिक जिसका नाम है विद्युत परिपथ आरेख। विद्युत परिपथ आप लोग तो जानते ही हैं, विद्युत धारा यानी कि electric current को प्रवाहित करने के लिए जो हम लोग पथ तैयार करते हैं, रास्ता तैयार करते हैं, उसी को बोला जाता है विद्युत परिपथ यानी कि Electriccircuit. और विद्युत परिपथ का सतत बंद होना ज़रूरी है। मान लीजिए कहीं से परिपथ टूट जाए, सर्किट टूट जाए या फिर तार कट जाए तो उसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होगी? नहीं होगी। तो विद्युत परिपथ का सतत बंद होना ज़रूरी होता है। और जब इस विद्युत परिपथ को जो आप Electriccircuit बनाते हैं प्रैक्टिकली कर कर, उसी को अगर आप लोग कॉपी पर चित्र बना दिए, आरेख खींच दिए, तो उसी को बोला जाता है विद्युत परिपथ आरेख। तो विद्युत परिपथ आरेख यानी कि कॉपी पर चित्र आरेख खींचने के लिए विद्युत परिपथ का हमें जो विद्युत परिपथ में चीज़ें यानी कि सामान लगता है, मान लीजिए स्विच, voltmeter, ammeter, Battery, ये सारी चीज़ों का सिंबल चाहिए होगा। सिंबल रहेगा, उसका चिन्ह रहेगा, तभी तो हम कॉपी पर उसका चिन्ह बना सकेंगे, आरेख खींच सकेंगे विद्युत परिपथ का। तो ये सारी चीज़ें स्विच, अमीटर, वोल्ट मीटर जो भी विद्युत परिपथ में लगती है, इन सारी चीज़ों का सिंबल क्या होता है ये हम लोग इस वीडियो में चलिए समझते हैं। सबसे पहली चीज़ जो कि विद्युत परिपथ को क्या करती है, बनाने में सबसे इम्पोर्टेंट रोल निभाती है, वो है Vidhut sell. Vidhut sell से ही विद्युत धारा उत्पन्न होती है। Electric current उत्पन्न करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट Vidhut sell होता है। और ये Vidhut sell क्या है, चलिए मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये है आप लोगों का Vidhut sell, सिंपल सा Vidhut sell. ऐसा हो नहीं सकता है कि आप लोग इस Vidhut sell को नहीं देखे हों। लगभग हर घर में Vidhut sell होता है, हर घर में टीवी होता है, टीवी के रिमोट में क्या होता है, ये Vidhut sell होता है। बस इसको लोग क्या बोलते हैं, पेंसिल Battery बोलते हैं, क्योंकि ये पेंसिल की तरह दिख रहा है ना, लेकिन इसको फिजिक्स की भाषा में क्या बोलते हैं, Vidhut sell बोलते हैं। ठीक है, और इसी Vidhut sell से विद्युत धारा को उत्पन्न किया जाता है। अब देखिए इस Vidhut sell का जो ये उठा हुआ भाग है, उठा हुआ, इसको बोला जाता है पॉजिटिव टर्मिनल। आप देख पा रहे होंगे अच्छे से, पता नहीं कैमरा अच्छा से कैप्चर कर पा रहा है कि नहीं। देखिए ये है उठा हुआ भाग, इसको क्या बोलते हैं, पॉजिटिव टर्मिनल यानी कि धनावेशित सिरा। अब देखिए इसका ये नीचे वाला भाग जो कि क्या है, समतल है, बिल्कुल प्लेन है, इसको बोला जाता है निगेटिव टर्मिनल यानी कि ऋणावेशित सिरा। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का कंप्लीट Vidhut sell. अब इसको सिंबल में कैसे दिखाते हैं, अगर इसको अगर आप लोगों को कॉपी पर आरेख खींचना है, सिंबल में दिखाना है तो कैसे दिखाएंगे। देखिए ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल है ना, ऊपर उठा हुआ भाग, इसको ऐसे दिखाते हैं बड़ा वाला डंटी से। ठीक है, और ये जो इसका निगेटिव समतल वाला सिरा है, इसको क्या बोल, इसको कैसे दिखाते हैं, इसको छोटा वाला डंटी से। ये हो गया, ये प्लस टर्मिनल, ये माइनस टर्मिनल, ये हो गया आप लोगों का क्या, Vidhut sell, सिंपल। ठीक है, अगर मान लीजिए एक तार को इस पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा जाए, एक तार को निगेटिव टर्मिनल से, तो बिल्कुल इस सिंबल की तरह दिखेगा, सिंपल, ठीक है। आगे है Battery. Battery किसे कहते हैं? देखिए विद्युत सेल और Battery में फ़र्क होता है। ये हो गया एक सेल। अब दो या फिर दो से ज़्यादा सेल को जोड़ दिया जाए, संयोजित कर दिया जाए, संयोजन कर दिया जाए, तो उसको बोला जाता है Battery. बहुत सारे सेलों को इस तरह क्या कर दीजिए, जोड़ दीजिए, उसको क्या कहा जाएगा, Battery कहा जाएगा। अब जोड़ना कैसे है, मान लीजिए एक और मैं ले लेती हूँ, दो Battery, ठीक है, सॉरी दो विद्युत सेल। अब देखिए इसको जोड़ना कैसे है, कैसे संयोजित किया जाएगा। अगर बहुत सारे सेल हैं तो उसको कैसे जोड़ेंगे, तो देखिए ये आप लोगों को दिख रहा है ना, पहला वाला विद्युत सेल आप लोग देख पा रहे हैं, इसका ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये निगेटिव टर्मिनल है, देख पा रहे हैं अच्छे से। ये हो गया आप लोगों का दूसरा विद्युत सेल। अब मान लीजिए इस दोनों को जोड़ना है तो कैसे जोड़ेंगे। देखिए ये जो पहले वाला का निगेटिव टर्मिनल देख पा रहे हैं आप लोग, देख रहे हैं प्लेन है, तो पहले वाले के निगेटिव टर्मिनल से दूसरे वाले विद्युत सेल के पॉजिटिव टर्मिनल को ऐसे लाकर जोड़ दिया जाता है, ठीक है, आप लोग देख पा रहे हैं, ऐसे जोड़ देना है। ये हो गया आप लोगों का दो सेलों का विद्युत, सॉरी दो सेलों का Battery, दो सेलों को जोड़ दिए, क्या हो गया, Battery हो गया। अब मान लीजिए आप लोगों को तीसरा विद्युत सेल को जोड़ना है तो कैसे जोड़ेंगे। अब ये जो दूसरे वाले का निगेटिव टर्मिनल बच रहा है ना, अब तीसरे वाले विद्युत सेल के पॉजिटिव टर्मिनल को लाकर ऐसे जोड़ देंगे तो तीन सेलों का Battery बन जाएगा। फिर मान लीजिए आप चौथा सेल को जोड़ना चाहते हैं तो तीसरे सेल के निगेटिव टर्मिनल से चौथे सेल के पॉजिटिव टर्मिनल को जोड़ देंगे तो चार सेलों का Battery बन जाएगा। इस तरह बहुत सारे सेलों का Battery आप लोग बना सकते हैं। अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पर दो सेलों का Battery क्या की हूँ, बनाई हूँ। देखिए पहले वाला का निगेटिव, दूसरे वाले का पॉजिटिव, ठीक है, देख पा रहे हैं आप लोग, सिंपल। ये हो गया दो सेलों का सॉरी Battery. अब इसको सिंबल में कैसे दिखाते हैं, मान लीजिए आरेख खींचना है तो इसका सिंबल तो होगा Battery का। तो देखिए आप लोग कैसे जोड़े थे, ये सेल का ये पॉजिटिव टर्मिनल था, ये निगेटिव टर्मिनल था, उसी तरह बनाना है यहाँ पर। ये इस सेल का पॉजिटिव और निगेटिव, तो ये हो गया पॉजिटिव टर्मिनल और इस सेल का क्या है, ये निगेटिव टर्मिनल है, तो ये हो गया निगेटिव टर्मिनल, ठीक है, ये एक सेल हो गया। फिर दूसरे सेल को कैसे जोड़े थे, पहले वाले के निगेटिव से दूसरे वाले का पॉजिटिव जोड़े थे ना ऐसे, तो ये दूसरे वाले का पॉजिटिव आ रहा है ना निगेटिव में, तो इस निगेटिव में इसका दूसरे वाले का ये फिर से पॉजिटिव जुड़ गया। एक मिनट अच्छा से बना दे रही हूँ, ठीक है, ये हो गया दूसरे वाले का पॉजिटिव, ठीक है, ये पॉजिटिव और ये निगेटिव। ये वाला देखिए, ये वाला यहाँ पर है और दूसरे वाले का यहाँ पर, ठीक है, क्लियर है। अब इस दूसरे वाले का, एक मिनट, इस दूसरे वाले का बस निगेटिव बच जा रहा है ना यहाँ पर, तो दूसरे वाले का निगेटिव बच गया यहाँ पर। तो ये दो सेलों का Battery बन गया और ये दो सेलों का Battery का सिंबल बन गया। अब मान लीजिए तीसरे चौथे या फिर बहुत सारे सेलों को जोड़ना चाहते हैं तो ये दूसरे वाले का जो निगेटिव टर्मिनल है, दूसरे वाले का ये जो निगेटिव टर्मिनल है, इसमें तीसरे वाले को ऐसे जोड़ देंगे, फिर एक और जोड़ना है फिर ऐसे जोड़ देंगे, फिर एक और ऐसे जोड़ देंगे, ऐसे जोड़कर बहुत सारे सेलों का आप लोग Battery बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल अभी यहाँ पर दो ही सेलों का सिंबल रहने दीजिए, ठीक है। ये हो गया आप लोगों का Battery. अब आगे बढ़िए, आगे है आप लोगों का Plug कुंजी अथवा स्विच। यहाँ पर मैं दो दो बार Plug कुंजी अथवा स्विच को लिख दी हूँ क्योंकि हम लोग समझेंगे कि जो स्विच होता है ऑफ रहता है तो उसका सिंबल कैसे दिखाते हैं और जब स्विच ऑन रहता है तो उसका सिंबल कैसे दिखाते हैं। तो जो विद्युत परिपथ का स्विच होता है Plug कुंजी, वो नॉर्मल स्विच जो आप अपने घर में ऑन ऑफ करने वाला स्विच देखते हैं ना, उससे बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है। ये जो स्विच होता है, देखिए आप लोगों को स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, ये है रियल वाला जो कि विद्युत परिपथ में यही Plug कुंजी यूज़ होता है, ठीक है। आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक Plug है और उसके साइड में कुंजी रखा हुआ है। ये हो गया दोनों मिलाकर Plug कुंजी, और वही जो कुंजी होता है उस Plug में लगा दिया जाता है तो ये परिपथ पूरा हो जाता है। लेकिन अभी ये जो कुंजी है ब्लैक कलर वाला, वो Plug में नहीं लगा हुआ है, Plug में बीच में होल है, ठीक है, तो वो भी वो कुंजी नहीं लगा हुआ है। ये कौन सी हो गई कुंजी? खुली हुई कुंजी, ठीक है, क्या है? खुली हुई कुंजी। और आप लोग पढ़ चुके हैं कि विद्युत धारा हमेशा बंद परिपथ से प्रवाहित होती है। अगर परिपथ सर्किट कहीं से कट जाए या फिर टूट जाए तो उसे विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो यहाँ पर इस कुंजी में, इस Plug कुंजी में जो Plug है उसमें बीच में होल है, यानी कि ये परिपथ क्या है, टूटा हुआ है, कटा हुआ है। तो क्या इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होगी? नहीं प्रवाहित होगी। तो खुली हुई कुंजी में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। और यही होता है वो वाला कंडीशन जब आप स्विच को ऑफ कर देते हैं, वही वाला कंडीशन बस यहाँ पर आ जाता है, ये वाला कंडीशन है, ठीक है। अब देखिए इसको सिंबल में कैसे दिखाते हैं खुली हुई कुंजी को, देखिए ऐसे कर कर ऐसे दिखा देते हैं, बस वो जो Plug का बीच में होल दिख रहा है ना, वही वाला चीज़ इसमें दिखा देते हैं, ठीक है। और वही कुंजी इसमें लग जाएगी तो कौन सा हो जाएगा कुंजी? बंद कुंजी, यानी कि बंद Plug कुंजी। तो यहाँ पर बंद, ये इसको मैं दिखा देती हूँ, Plug सॉरी बंद Plug कुंजी। अब इसका सिंबल कैसे होगा? ऐसे कर कर ऐसे, और बीच में ये वो जो ब्लैक कलर का कुंजी होता है वो लगा दिया जाता है, तो कौन सा हो जाता है? बंद Plug कुंजी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। ये हो गया आप लोगों का बंद Plug कुंजी, क्योंकि ये जो साइड में कुंजी लगा हुआ था वो क्या किया गया है, उस होल में लगा दिया गया है, बंद कर दिया गया है। अब ये परिपथ क्या हो गया, पूर्ण हो गया है। अब क्या इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होगी? तो जी बिल्कुल होगी। क्यों होगी? क्योंकि इसमें जो होल था वो क्या हो चुका है, बंद हो चुका है, परिपथ पूर्ण हो चुका है, कंटिन्यूअस उसका रास्ता बन गया है, इसीलिए इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होगी, ठीक है। इसको ऐसे दिखाते हैं बंद Plug कुंजी को। क्लियर हो गई बात। आगे है तार संधि।
तार संधि किसे कहते हैं? देखिए, जब दो तार या फिर तीन तार को ऐसे एक जगह लाकर जोड़ दिया जाता है उसको बोला जाता है तार सॉरी तार संधि। देखिए जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा दे रही हूँ, एक मिनट। ये जो है ना, ये आप लोगों का मान लीजिए दो तार हो गया, ठीक है, सिंपल। इसको मैं इसका जो कवर है उसको छील दी हूँ, नॉर्मल इस कवर को हटा दी हूँ। देखिए दिख पा रहा है आप लोगों को, ठीक है। ये क्या है, दो तार है। बस इस दो तारों को ऐसे लाकर जोड़ देना, ऐसे क्या कहलाता है, तार संधि कहलाता है। एक मिनट मैं आप लोगों को जोड़ कर दिखा दे रही हूँ। ये हो गया आप लोगों का तार संधि, ठीक है। ये देखिए जुड़ गया ना, तो यही हो गया तार संधि। अब इसको सिंबल में कैसे दिखाते हैं, इसको सिंबल में ऐसे दिखाते हैं, ऐसे लाकर ऐसे, फिर यहाँ पर एक बिंदु, मतलब यहाँ पर क्या हुआ है, तार जुड़ा हुआ है। तो ये हो गया आप लोगों का सिंपल सा सिंबल तार संधि का, ठीक है। अब आगे देखिए तार क्रॉसिंग किसे कहते हैं। मैं इसको ऊपर लिख दी हूँ क्योंकि नीचे दस ग्यारह पॉइंट जोड़ना था, ठीक है। तार क्रॉसिंग किसे कहते हैं, जिसमें तार को सिर्फ क्रॉस किया जाए। देखिए ये जो दोनों तार था, एक मिनट इसको मैं हटा देती हूँ, ठीक है। ये ये जो दोनों तार था, ये एक दूसरे का जो अंदर का वायर था एक दूसरे से जुड़ा था, तो ये क्या हो जा रहा था, तार संधि हो जा रहा था। मतलब अगर इसमें से धारा प्रवाहित होगी तो इसमें से भी प्रवाहित होगी, ठीक है। तो ये हो गया तार संधि। लेकिन तार क्रॉसिंग ना बिना अंदर के वायर को टच कराए सिर्फ तार को ऐसे क्रॉस करा दिया जाता है, उसको बोला जाता है तार क्रॉसिंग। मतलब ना तो इसमें की धारा इसमें प्रवाहित होगी और ना इसमें की धारा इसमें प्रवाहित होगी, ठीक है। सिर्फ तार को, कोई ऐसे तार जा रहा है, कोई ऐसे तार जा रहा है, सिर्फ क्रॉस करा देना है, तो क्या बोलते हैं, तार क्रॉसिंग। अब देखिए इसका सिंबल क्या होगा, इसका सिंबल है ऐसे फिर ऐसे, ठीक है, इस बिंदु पर। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ दो तीन तारों को ही आप लोग संधि कराएंगे या फिर तार क्रॉसिंग कराएंगे, आप चाहें जितना हो सके उतना तार को तार क्रॉसिंग या फिर तार संधि करा सकते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं विद्युत बल्ब की। बल्ब को तो आप लोग देखे ही हैं, बस उसका सिंबल देख लीजिए कैसे बनता है, ऐसे होकर फिर ऐसे, ये क्या हो गया, विद्युत बल्ब का सिंबल। या इसको एक और तरीका है दिखाने का, ऐसे दो तार निकालना है, ठीक है, और ऐसे यहाँ पर रेक्टेंगल टाइप का बना देना है, और यहाँ पर यही वाला फिलामेंट यहाँ पर ऐसे बना देना है और ऐसे गोल। तो ये हो गया दूसरा तरीका विद्युत बल्ब को दिखाने का। ये दो तरीके हो गए। अब देखिए Pratirodhak क्या है, ये समझने वाली बात है। वैसे तो हम लोग इसको समझेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में, जब हम ओम का नियम पढ़ेंगे ना, इसको बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे। लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता दे रही हूँ, हिंट दे दे रही हूँ। Pratirodhak का मतलब होता है रुकावट।
ठीक है, जब धारा प्रवाहित होती है, electric current प्रवाह होता है ना, तो उसके मार्ग में, उसके रास्ते में जो रुकावट पैदा होता है उसी को बोला जाता है प्रतिरोध। ठीक है, तो यहाँ और जो रुकावट उत्पन्न करता है, जो आयन रुकावट उत्पन्न करता है धारा के रास्ते में, उसको बोला जाता है Pratirodhak. तो Pratirodhak को कैसे दिखाते हैं, ऐसे कर कर ऐसे। ठीक है, ये हो गया Pratirodhak का सिंबल। वैसे लग भी जा रहा है कि हाँ रुकावट वाला चिन्ह है, ये सिंपल है। आगे देखिए परिवर्ती Pratirodhak. परिवर्ती Pratirodhak का मतलब होता है जिसमें प्रतिरोध को यानी कि रुकावट को कम या फिर ज़्यादा किया जा सकता है, मतलब परिवर्तित किया जा सकता है, उसको क्या बोलते हैं, परिवर्ती Pratirodhak. इसको धारा नियंत्रक भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि मान लीजिए किसी परिपथ में बहुत ही तेज विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, उसको कम करने के लिए इस परिवर्ती Pratirodhak को लगा दिया जाता है। ये परिवर्ती Pratirodhak को ज़्यादा कर दिया जाता है ना, तो रुकावट ज़्यादा हो जाती है उस परिपथ में और धारा का मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है। या फिर अगर किसी परिपथ में धारा का मान कम है, उसको ज़्यादा करना है, तो जो परिवर्तित Pratirodhak है इससे क्या किया जाता है, प्रतिरोध यानी कि रुकावट को कम कर दिया जाता है और जिससे धारा का मान ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, तो ये धारा को भी क्या कर रहा है, नियंत्रण कर रहा है, कम या फिर ज़्यादा कर रहा है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, धारा नियंत्रक भी बोलते हैं परिवर्ती प्रतिरोध को। अब देखिए इसका सिंबल क्या होगा, ऐसे ही प्रतिरोध की तरह बनाना है, ऐसे बस ऐसे एरो मार देना है, हो गया परिवर्ती Pratirodhak. या फिर एक और तरीका है इसको दिखाने का, ऐसे कर कर ऐसे और ऐसे लाकर ऐसे एरो दिखा देना है, हो गया, ये हो गया परिवर्ती Pratirodhak. आगे है एमीटर। एमीटर से तो आप लोग रूबरू होंगे क्योंकि जब मैं विद्युत धारा पढ़ा रही थी उसमें आप लोगों को बताई थी। एमीटर जो होता है वो विद्युत धारा electric current को मापने वाला यंत्र होता है। एमीटर से ही विद्युत धारा को मापा जाता है, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, यही है एमीटर। अब देखिए इसको सिंबल में कैसे दिखाना है, कैपिटल ए और ऐसे सर्किल कर देना है, ये पहली तार, ये दूसरी तार। ये जो पहला वाला सिरा होता है ना, ये पॉजिटिव से जोड़ा जाता है, दूसरा वाला सिरा निगेटिव से जोड़ा जाता है, ये हो गया। और एमीटर को हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम, ये याद रखना है। ठीक है, एमीटर को हमेशा श्रेणी क्रम में ही जोड़ा जाता है। श्रेणी क्रम मतलब क्या, एक के बाद एक, एक के बाद एक, ऐसे नहीं जोड़ा जाता है, उसको बोला जाता है श्रेणी क्रम। वैसे कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, नहीं समझ में आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखिए वोल्ट मीटर। voltmeter क्या है, इसको भी मैं बताई थी। विभवांतर यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस को मापने वाला जो यंत्र होता है उसको क्या बोलते हैं, वोल्ट मीटर। इसी से विभवांतर को मापा जाता है और इसका आप लोग इमेज देख पा रहे होंगे, स्क्रीन पर शो हो रहा है, बिल्कुल एमीटर की तरह ही होता है। ठीक है, अब इसका सिंबल कैसे होगा, कैपिटल भी दे देना है और उसको सर्किल कर देना है, ये पहले वाला सिरा, ये दूसरा वाला सिरा, इसको पॉजिटिव से इसको निगेटिव से जोड़ देना है। ठीक है, और एक और बात जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वोल्ट मीटर को हमेशा समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। ठीक है, आप लोग सोच रहे होंगे ये श्रेणी क्रम और समांतर क्रम क्या है, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं समझ में आ रहा है तो इसको हम लोग जब प्रतिरोधों का संयोजन समझेंगे ना, यानी कि प्रतिरोधों को जोड़ेंगे तो उसमें बहुत डीपली पढ़ना है श्रेणी क्रम और समांतर क्रम को, तो उसमें हम लोग समझ जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ तक हो गई क्लियर बात। लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन तो नहीं होना चाहिए, लेकिन हाँ अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों के अक्सर कमेंट को पढ़ती ही रहती हूँ। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।